हलो फ्रेंड्स मेरा नाम राकिश बर्मा और मेरे यूटूब चैनल पर आपका स्वागत है आज हम चर्चा करेंगे उत्तर पिर्देश की सीमा से लगे मध्ज पिर्देश के जो चाउदा जिले हैं उन जिलों के नामों को हम याद करेंगे ट्रिक के माध्याम से तो मैंने जो ट्रिक बनाई थी इन जिलों को याद करने के लिए वो मैं आपकी साथ शेयर कर रहा हूँ उस ट्रिक को समझने के लिए जानने के लिए आप मेरे वीडियो को पूरा अंते तक देखें तो आपको मेरे ये ट्रिक समझ में भी आजाएगी मैं आपको जिस तरीक से बताऊंगा ट्रिक बहुत ही आसान है दोस्तो आपको याद हो जाएगी एक बार मैं ही और आपको ये जिलों की नाम भी याद हो जाएगी दोस्तो इससे पहले भी मैं इसकी ट्रिक बना चुका हूँ उतर प्रदेश सीमा से लगे तब उस समय दोस्तो 13 जिले लगते थे उतर प्रदेश की सीमा से तो मैंने वो ट्रिक बनाई थी लेकिन अब मद्ध प्रदेश का जब से निवाडी नय जिला बना है एक अक्टूबर 2018 को तब से उतर प्रदेश की सीमा से 14 जिले लगने लगे हैं इसलिए मैंने फिर से नया वीडियो बनाया है जिसमें उतर प्रदेश की सीमा से जो 14 जिली लग रहे हैं उसको हम ट्रिक की माध्यम से याद करेंगे तो सबसे पहले देखते हैं उतर प्रदेश की सीमा से लगे वो 14 जिले वो इस परकार हैं देखें मुरेना, सिंग्रोली, निवाडी, सीधी, सागर, रीवा, अशोक नगर, टीकमगड, पन्ना, शिवपुरी, भेंड, छतरपुर, सतना और दतिया यह जो चवदवाब जो इसमें जिला जोड़ गया है सीमा से तेरा थे पहले चवदव जिली निवाडी यह एक अक्टूबर 2018 को बनाने वाडी जिला टीकमगड से कट कर तब यहाँ पर चवदव जिले एड हुए हैं तो चलिए देखें, मैप में देख लेते हैं, समझ लेते हैं किस तरीके से तो आप यह मैप देख रहे होंगे यह रही उत्तर पिर्देश की सीमा और यह रहे हैं हमारे मद्य पिर्देश की जिले जो सीमा को छूते हैं तो वो इस प्रकार हैं देखिए मुरैना, भेंड, दतिया, शिवपूरी, अशुकनगर, सागर, टीकमगड यह टीकमगड से दोस्तों, एक अक्टूबर 2018 को यह कट की निवाडी नया जिला बना है, यह देखिए यह हो गया निवाडी, उसके बाद टीकमगड, शदरपुर, पन्ना, सतना, रीवा, सीधी और सिंग रॉली चली अब ट्रेक की उरबाढ़ते हैं दोस्तों ट्रेक की जरी हम इसको याद करेंगे इन चउदाजिलों के नाम तो देखिए वो चउदाजिले यह आप देख चुके हैं, ट्रेक को देखिए ध्यान से पढ़ी दोस्तों और समझेए आपको ट्रेक एक दो बार पढ़ने पर ही याद हो जाएगी मूली भिंडी दस्की और सलाद की छटनी पसरी सी सी है ट्रेक को समझें, मूली भिंडी दस्की जैसे मूली और भिंडी का भाव बताया जा रहा हो के बार दस्की है और सलाद की छटनी छटनी आप समझते हैं, बचा हुआ, जो छूट जाता है तो सलाद की जो छटनी की गई है पसरी है पस्री से मतलब समझ सकते हैं फैली CC है तो सलात की जो छटनी है पस्री CC है मूली भिंडी दस्की और सलात की छटनी पस्री CC है अब देखьте हैम इंसे जिलों की नाम को किस तरीके से याद करते हैं आपको ट्रिक आ दी तो याद होई गई होगी और एक दुवार पढ़ेंगे याद हो जाएगी इसको बाट के याद कर लें मूली भिंडी दसकी आप इतना याद कर लीजिए इसमें की और यहाँ पर एकी सेंटेंस को जोडने के लिए है और है इनको आपको सालेंट न करना है नूर कनना है की की और इसको है को तो मूली भिंडी दसकी आद हो जाएगा आपको और सलाद की छटनी भी आद हो जाएगा पसरी सीसी है ये भी आद हो जाएगा देखिए मूली के बन जाएगा मुरैनमा से भिंडी से बन जाएगा भिंड दस से देखिए दा से दतिय एक बार देखे लें ध्यान से मूली, भिंडी, दस्की, और सलाद की छटनी मूली भिंडी दसकी और सलाद की चटनी पसरी सीसी है मूली से मुरेना भिंडी से भिंड दसके दसे दतिया सासे सिवपुरी और से अशुक नगर सलाद किशा से सागर चटनी के छा से छतरपोटा से टेकम गड़ नी से निवाड़ी पसरी से पासे पनना सा से सतना री से रीवा और सीसी से सीधी और सिंग रॉली तो आसा करता हूँ दोस्तो आपको यह ट्रिक भी आपको पसंद आई होगी अगर ये ट्रेक अच्छी लगी हो तो मेरे एक वीडियो को लाइक करें अपनी दोस्तों लुक्षाद शेयर भी करें और मेरे चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें मैं आपको अपनी ऐसे योर ट्रेक्स शेयर करता रहूँगा टैंक यू